इस वक्त मैं Hardoi में आई हुई हूँ। Hardoi Uttar Pradesh की राजधानी Lucknow से मात्र 90 किलोमीटर की दूरी पे है। Hardoi में एक गांव है Natpura, जहां पे वर्षों से परंपरा के नाम पे वेश्यावृत्ति का काम लड़कियों से कराया जा रहा है। वेश्यावृत्ति के नाम पे कम उम्र में ही उन्हें इस धंधे में डाल दिया जाता है। इस गांव में वेश्यावृत्ति का काम बेटियां और बहनें करती हैं, जबकि बहुएं इससे कोसों दूर होती हैं।
हमारी मम्मी के और हमारी दादी के वजह से हम मुझे वेश्यावृत्ति में लाया गया।
अच्छा, तो आप कितने उम्र से मतलब इस काम में हैं?
मेरी उम्र 15 से 16 साल तक की थी।
ये काम कौन करवाता है?
ये हमारे गांव में होता था तो देख देख के एक दूसरे को माँ बाप करवाने लगे वो भी।
इस गांव के बारे में यहाँ वेश्यावृत्ति की सदियों से परंपरा चली आई है और यहाँ के जो बाप और भाई अपनी बेटियों को, अपनी बहनों को धंधे में डालते हैं। पहले गांव में ही धंधा हो रहा था, अब यहाँ की जो लड़कियां हैं वो बम्बई और Dubai जैसे महानगरों में भेजी जा रही हैं। कम उम्र की 13-14 साल की आयु में लड़कियां बम्बई और Dubai भेजी जा रही हैं।
एक तरफ जहां हमारे देश में महिला सशक्तिकरण की बात बड़े ही ज़ोरों शोरों से चल रही है, वहीं दूसरी तरफ Hardoi का ये जिला जहां पे वेश्यावृत्ति के नाम पे ज़बरदस्ती महिलाओं को इस नरक में ढकेल दिया जाता है। आपने इसका विरोध नहीं किया?
हमने विरोध इसका इसलिए नहीं किया कि हमारे गांव में ऐसा होता था, अगल बगल पास पड़ोस में सब लोग यही करते थे, तो हमको ये नहीं पता था कि ये गलत काम है या जलालत की ज़िंदगी है, इसलिए हमने नहीं विरोध किया।
एक उम्र के बाद जब लोग आपके पास नहीं आते हैं तो उसके बाद फिर जीवन कैसा हो जाता है आप लोगों का?
बहुत जीवन दूभर हो जाता है, तब कोई पूछता नहीं है। जो भी लड़कियां जवानी में कमाती उनके माँ बाप, उनके भाई बहन खा जाते हैं। बाद में उन लड़कियों को ज़िंदगी में समझ लो उनकी मौत हो जाती है।
मैं खुद Uttar Pradesh की रहने वाली हूँ और मैं सारे लोगों का ध्यान इस मुद्दे की तरफ खींचना चाहूँगी, क्योंकि उन औरतों को भी जिन्हें बचपन में ही, बहुत कम उम्र में ही इस धंधे में बिना उनकी मर्जी के डाल दिया जाता है, उनको भी अपनी ज़िंदगी आज़ादी से जीने का हक है। मैं Gunjan, Uttar Pradesh Lucknow से IndiaUnheard के लिए।